राधे राधे, कैसे हैं आप लोग? और आज हम ऐसा नुस्खा बताने जा रहे हैं आप लोगों को कि जो बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है। सर्दी, खांसी, बलगम आप लोगों को हो गया है तो इसे ज़रूर ट्राई कर सकते हैं। तो अदरक कूट के हमने ले लिया है। पहले एक डेढ़ गिलास के करीब पानी चढ़ाया, उसमें अदरक कूट के और उसमें अदरक डाल दी है। और ये नुस्खा जो है बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा करेगा, आप लोग एक बार ट्राई करके देखना। और ये हमने लौंग डाल दी हैं और इसके बाद में हम डाल दिया है काला नमक। काला अगर नहीं है तो सफ़ेद भी डाल सकते हैं। उसके बाद में हल्दी डाल दी। हल्दी तो जो हरी वाली आती है ज़्यादा फ़ायदा करती है, लेकिन नहीं है तो हमारे पास भी नहीं थी, तो आज ये पिसी वाली हल्दी डाली है, घर की पिसी हुई हल्दी है। और साथ ही इसमें थोड़ी सी अजवाइन डाल दी। अजवाइन जो है बहुत ज़्यादा पेट को भी अच्छा करती है, गैस भी ख़त्म होगी और ये बहुत ही फ़ायदेमंद होती है, गर्म भी होती है, तो इसलिए अजवाइन डाली है। उसमें डाला है गुड़। चीनी नहीं डालेंगे, गुड़ डालेंगे क्योंकि ये काढ़ा बन रहा है। उसमें डाल दी है काली मिर्च और कूट के, और उसके बाद में ये तुलसी की पत्ती डाल दी है। और ये सारी चीज़ें जो है थोड़ा इसको चलाते हुए और इसको अच्छे से पकाएंगे। पकाना है इसको बहुत ही अच्छे से। इसमें थोड़ी सी हमने मेथी भी डाली है क्योंकि मेथी जो है, मेथी गैस के लिए भी बहुत ही रामबाण है और पेट को भी अच्छा करती है और बहुत ही अच्छी होती है मेथी भी। अगर पेट नहीं साफ़ होता है तो एक चम्मच अगर मेथी खाने के बाद में खा ली जाए और ऊपर से गुनगुना पानी पी लिया जाए तो पेट भी बहुत अच्छा साफ़ होने लगता है। तो इसके बाद में अब हम इसे अच्छे से चलाएंगे। और ये हमें भी ज़ुकाम हुआ था तो इसमें हमने ट्राई किया, बहुत ही फ़ायदा ये करता है। और ये हमें बनाना आता था तो इसलिए हमने ट्राई किया तो फ़ायदा किया, तो हमने सोचा आप लोगों के साथ भी शेयर किया जाए। तो इसको अच्छे से खौलाएंगे और इसका आधा गिलास तक पानी जल जाएगा, उसके बाद ही ये हमारा नुस्खा बनके तैयार होगा। तो इसे अच्छे से चलाते हुए, ये तुलसी की जो पत्ती होती है ये भी गैस के लिए, खांसी, सर्दी और पेट के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होती है। ऐसे तो तुलसी की पत्ती भी चबाकर खा सकते हैं, लेकिन ये काढ़ा बना रहे हैं तो इसमें भी हम लोग ट्राई डाल सकते हैं और अच्छा बहुत ही रिजल्ट आएगा। तो इसको अच्छे से खौलाएंगे। ये देखिए काढ़ा हमारा खौलने लगा है, तो इसको बहुत ही अच्छे से पकाना है इस तरीके से। और इसके बाद में ये जब बन जाएगा तो उसको छान के और ऐसे ही गुनगुना गुनगुना पीना है। गले को भी बहुत ज़्यादा आराम मिलेगा क्योंकि जब खांसी होती है, बलगम होता है तो गला जो है बहुत ज़्यादा दर्द करता है। जुकाम में भी बहुत ज़्यादा गले में दर्द होता है, तो इसलिए ये गुनगुना गुनगुना पिएंगे तो बहुत ही ज़्यादा लाभदायक होगा। तो इस तरीके से चलाते हुए इसे अच्छे से पकाना है।
अब तो ये चाय चली है, लेकिन चाय जो है फ़ायदा नहीं करती है, नुकसान ही करती है हर तरीके से। लेकिन वही है कि आदत पड़ गई है तो फिर थोड़ी बहुत तो पीते ही हैं लोग। लेकिन ये जो काढ़ा है, ये काढ़ा पहले से भी चलता था, पहले चाय नहीं चलती थी, काढ़ा ही चलता था और गुड़ के साथ में। और अब हम इसको एक गिलास में छान लेंगे। इसको हमने खूब पकाया है, लगभग में ये काढ़ा आधा जल गया है। और इसको अब हमने छान लिया इसमें ग्लास में। कांच के बर्तन में ज़्यादा अच्छा रहेगा। और इसके बाद में इसको हल्का सा ठंडा करके और सिप सिप करके पी जाना है। और बहुत ही ज़्यादा लाभ मिलेगा। लाभ मिले तभी बताना आप लोग कमेंट करके कि ये नुस्खा हमारा कैसा लगा और इससे हमें फ़ायदा मिला है, इसीलिए आप लोगों के साथ शेयर किया। तो चलिए फिर मिलते हैं अगले वीडियो में और किस टाइप की वीडियो लाना आप लोग बताना।